हलो एवरिवन वेलकम बैक टो माई चैनल शाहिंग्स वर्ड आज में शेयर करने वाली हूँ क्रिस्पे फेश प्राई जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही क्रिस्पी है जो बहुत ही कम ट्राई में क्रिस्पी सबन को रेडी हो जाता है अगर आपका कभी भी थर्ट से जरूर बनाएं इस से आपके फेश क्रिस्पी भी बनेगी और फेश में किसी भी तरह की स्मेल भी नहीं आएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्रिस्पे फेश फ्राई फेश फ्राई बनाने के लिए मैंने यहां पर रोहु मश्पी का यूज किया है आप चाहे तो किसी भी मश्पी का यूज कर सकते हैं सबसे पहले मैंने यहां पर एक तूट पिकर के हल्प से मश्पी को अच्छी तरह से प्रिक कर लिया है जिससे उसके मसाले अंदर तक चले जा और मश्पी अंदर से फीकी फीकी ना लगे अगर आपके पास कॉन फ्लोर ना हो तो आप चावल का आटे कभी यूज कर सकते हैं अब हम सारे मसालो को मश्पी में अड़ करेंगे और सारी सीजार डालने के बार हम फ्लेएं इसमें डाल देगे ताके हमारी मश्पी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मसाले अब अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं अब हम इसे आदे घंटे के लिए रख देंगे अगर आपके पर जादा टाइम है तो आप इसे एक घंटे तक लिए भी रख सकते हैं आदे घंटे हो गए हैं और हमारे मशली अच्छी तरह से मैरिनेट हो गई है अब हम इसे फ्राइब करेंगे प्राइब करने की एक पैनल और उसे मीडियम फ्लेम पर ऑईल को गरम करें जब ऑल अच्छी तरह से गरम हो जाए तो हम इसे मशली डालेंगे और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे इसके साइट्स को चेक करते हुए अच्छे से फ्राई करें वरना ये चिपतने लगेगी देख सकते हैं हमारा ये क्रिस्पी सा फिश फ्राई अब ब्रेडी हो गया है अब हम इसे वन बाई वन निकाल लेंगे और सर्व करेंगे प्राई करेंगे रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को साथ शेयर करें अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को बिना सब्सक्राईब कियों वे ना जाए आप मोज़े इंस्टाग्राम पर भी फॉलो जरूर करें मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक्यू झाल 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 ।